Subscribe कीजिए Scholar Elite चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट educational videos सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Scholar Elite में। मैं ब्रजेश आपको यहाँ पर आज पढ़ाने जा रहा हूँ MPPSC स्पेशल के अंतर्गत मध्य प्रदेश का सामान्य ज्ञान, और उसमें भी हम पढ़ने वाले हैं मध्य भारत का पठार। मध्य भारत के पठार के बारे में आज हम जानेंगे, जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। MPPSC हो गया, चाहे जो भी एग्जाम हो मध्य प्रदेश लेवल का, यानी कि मध्य प्रदेश में जो भी एग्जाम होते हैं उसमें जरूर ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एमपी से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं तो हम उन्हीं को डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अगर मध्य भारत का पठार पढ़ना है तो उसके लिए आपको उसमें मैप की स्थिति पता होनी चाहिए कि मध्य भारत का पठार जो होता है मध्य प्रदेश में कहाँ से कहाँ तक उसका विस्तार है, इनके बारे में हमको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले तो एमपी का मैप आपसे बनाते बनना चाहिए। तो चलिए हम एमपी का यहाँ पर मैप हम बनाते हैं। तो जैसे मैं बना रहा हूँ कॉपी में, आप भी जो है बनाते जाइए, ठीक है। तो एमपी का मैप जो है जरूरी है आपको बनाना, ताकि जो है ये इम्पोर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ हमारा एमपी का मैप बनता है। थोड़ा बहुत चेंजेस यहाँ पर हो सकता है, लेकिन आपको रफ आइडिया होना चाहिए कि हमारा एमपी किस टाइप से होता है, किस टाइप का एमपी का यहाँ पर बनता है। तो मध्य भारत का अगर हम पठार की बात करें तो ये जो है यहाँ से आ, अगर हम बात करें तो यहाँ से यहाँ तक आपका यहाँ पे फैला हुआ है, इतने दूर में ये जो है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक आपको फैला हुआ है, ठीक। चलिए देखते हैं इसको। तो यहाँ तक फैला हुआ है तो इसको हम बोलते हैं क्या, मध्य भारत का पठार, मध्य भारत का पठार। तो इसको आपको याद रखना है। तो सबसे आज का जो टॉपिक हो गया, टॉपिक क्या हो गया, ये मध्य भारत का पठार, मध्य भारत का पठार, जो कि किसके अंतर्गत आता है, वो आता है मध्य उच्च प्रदेश के अंतर्गत यहां पर आता है। अब इसमें जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वगैरह हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले इसकी स्थिति पता होना चाहिए। उत्तर पश्चिम में अगर हम इसकी बात करें उत्तरी अक्षांश, तो ये 24 डिग्री से लेकर आपको 26 डिग्री 48 मिनट तक उत्तरी अक्षांश, इस क्या उत्तरी अक्षांश, उत्तरी अक्षांश में ये आपका जो है यहाँ पर फैला हुआ है। तो इसको आपको यहाँ पर थोड़ा सा याद रखना है। अब इसका क्षेत्रफल की बात कर लें तो इसका जो एरिया होता है, इसके अगर एरिया की बात करें तो इसका एरिया होता है बत्तीस आठ नौ छह। बिल्कुल नंबर को याद रख लो कि भैया थ्री टू नाइन मतलब एट नाइन सिक्स तरीके से, जैसे भी आप इस नंबर को याद कर सकते हो याद कर लो। और ये कितना है, ये है एमपी के भौगोलिक क्षेत्रफल का दस दशमलव सात प्रतिशत ये एरिया पूरा यहाँ पर कवर करता है। तो ये क्षेत्रफल हो गया। अब पूर्वी देशांतर की बात करते हैं तो पूर्वी देशांतर जो है ये है चौहत्तर डिग्री पचास मिनट से लेकर आपका 79 डिग्री और 10 मिनट तक पूर्वी देशांतर में ये फैला हुआ है, पूर्वी देशांतर। तो ये जो है कुछ चीजें जो होती हैं एग्जाम में यहाँ पर पूछ ली जाती हैं, ये चीजें हो गई। अब अगर हम बात करें तो ये किससे घिरा हुआ है, देखिए इधर राजस्थान हो जाएगा, इधर राजस्थान हो जाएगा, यहाँ पर यूपी इधर टच होगा, यहाँ पर यूपी होगा, तो इन सब चीजों से जो है यहाँ पर ये घिरा हुआ है। और ये चंबल प्रदेश के अंतर्गत आता है, इसको क्या बोलते हैं, चंबल प्रदेश। चंबल प्रदेश क्योंकि भैया चंबल नदी जो है यहाँ से निकली हुई है और यहीं पे यहाँ पर चंबल प्रदेश इसको कहते हैं। और यहाँ पर राजस्थान है तो राजस्थान में क्या होगा, अरावली, राजस्थान में अरावली पर्वत श्रेणी होगी ना, अरावली पर्वत श्रेणी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये सब चीजें जो है यहाँ पर आपको थोड़ी-थोड़ी याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे अब इसमें जो है कुछ चीजें जो हैं जो आपको याद रखना है, याद ऐसे रखना है कि अगर हम जिला की बात करें, है ना, इसमें कौन-कौन से यहाँ पर जिले आते हैं इसके अंतर्गत, तो इसके अंतर्गत आता है देखिए जैसे भिंड आता है, मुरैना आता है, भिंड हो गया, मुरैना हो गया, उसके बाद यहाँ पर शिवपुरी, ग्वालियर भी देखने को मिलेगा आपका। देखिए मैप क्लियर है तो आपको जिले याद रखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। शिवपुरी, ग्वालियर, ठीक है, ग्वालियर हो गया। उसके बाद और भी हैं जैसे कि गुना हो गया, नीमच हो गया, है ना, नीमच, नीमच। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा गुना। और भी एक तो हैं जैसे कि नीमच हो गया, गुना हो गया, और क्या मिलना चाहिए, राजस्थान के पास हम मंदसौर को भूलना नहीं है, मंदसौर भी आपको देखने को मिल जाएगा। और भी जैसे श्योपुर भी इसी के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो ये कुछ जिले हैं जो आते हैं, इनमें से जो है भिंड जैसे कि आपको याद रखना है, ग्वालियर याद रखना है, ये सब चीजें याद रखना है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। अब इसमें एक चीज मैंने देखा है, मतलब एक टेस्ट सीरीज में क्वेश्चन मैंने देखा है कि पूछा गया है कि ये जो पठार है, जो मध्य भारत का पठार है, ठीक है, जो मध्य भारत का आपका पठार है, तो उसमें ये पूछा गया है मध्य भारत के पठार में कि उसकी ऊंचाई मतलब कितनी है लगभग। तो ऊंचाई भी आजकल पूछा जा रहा है, तो ऊंचाई जो है इसको 300 से 500 मीटर के बीच आपको ये देखने को मिलेगा। ऑप्शन भी ऐसे ही रहेंगे, 200 से 500, 300 से 500, 400 से 800, 1000 से 2000, इस तरीके के ही आपको ऑप्शन मिलेंगे। तो ये क्वेश्चन भी यहाँ से पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण नदियां कौन सी है, नदी के ऊपर क्वेश्चन आता है, तो सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पर अगर हम इस क्षेत्र की नदी की बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण तो है चंबल नदी। कौन सी नदी? चंबल नदी। चंबल नदी है, लेकिन उसके साथ जो अन्य कुछ नदियां हैं जैसे हैं पार्वती, क्या है, पार्वती नदी है, उसके बाद कूनो है, कुंवारी है, सिंध है, सिंध है, कूनो है, ठीक है, कुंवारी है, ठीक। तो ये सभी जो है नदियां इनके साथ यहाँ पर जो है सहायक नदियां और मानी जाती है। अब देखिए यहाँ पर इस एरिया में बारिश होती है कम, जो एमपी का ये क्षेत्र है, अगर एमपी की हम बात करें तो एमपी का जो क्षेत्र है जैसे कि भिंड, भिंड में सबसे कम वर्षा होती है, तो ये राजस्थान से टच है तो यहाँ पर वर्षा कम होती है, लेकिन यहाँ पर कई सारे बांध बने हैं। तो इसका एक इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है कि बांध बने हैं यहाँ पे ज्यादा, और यहाँ पर सिंचाई जो है, सिंचाई बांधों से अच्छी हो जाती है, अच्छी हो जाती है, हो जाती है। तो सिंचाई यहाँ पर अच्छी हो जाती है, जिससे कि बारिश की उतनी कमी यहाँ पर खलती नहीं है, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर बांध, जैसे मुरैना है चालीस प्रतिशत सिंचित क्षेत्र के अंतर्गत आता है, भिंड जो है उनतीस प्रतिशत के अंतर्गत आता है, ग्वालियर चौंतीस प्रतिशत के अंतर्गत आता है। तो ये सभी जो है इतने में यहाँ पर आ, है। एक चीज आपको याद रखना है, इसमें जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो है शिवपुरी के ऊपर, कि जो शिवपुरी जैसे वन क्षेत्र में जब हम आते हैं तो वन क्षेत्र में क्वेश्चन पूछा जाता है कि कत्था बनाने की फैक्ट्री कहाँ है, तो कत्था बनाने की फैक्ट्री जो है शिवपुरी में आपको मिलेगी। खैर से, खैर से कत्था बनाया जाता है, खैर से कत्था यहाँ पर बनाने का कारखाना कहाँ पर है, शिवपुरी में, शिवपुरी में। तो इसको आप ऐसे याद रख सकते हो, शिव यानी शंकर जी, और शंकर जी भैया भांग धतूरा पान सब खाते हैं तो पान में कत्था लगता है, तो उस तरीके से आप इसको थोड़ा सा याद कर सकते हो। प्रमुख फसलों की बात करें तो यहाँ पर फसल जो लगती है मेनली ज्वार लगती है, अलसी लगती है यहाँ पर, तो ज्वार हो गया, अलसी हो गया, तिल हो गया, ठीक है, इन सब चीजों की यहाँ पर जो है खेती थोड़ी सी ज्यादा की जाती है। क्या की जाती है, थोड़ी सी खेती यहाँ पर इन सब चीजों की ज्यादा की जाती है। तो इनमें से जो इंपॉर्टेंट चीजें मैंने बताया जो आपको याद रखना है, एक है जिला, पूरे जिले याद होने चाहिए। जिले में जो इंपॉर्टेंट है जैसे भिंड किस लिए जाना जाता है, भिंड में बारिश कम होती है, शिवपुरी में कत्था बनाने की फैक्ट्री है, ग्वालियर जो है दार्शनिक प्लेस है, नीमच हो गया, मंदसौर हो गया, ये सब किस लिए जाने जाते हैं, ये भी थोड़ा थोड़ा आपको नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब थोड़ी सी जानते हैं समस्याओं के बारे में कि यहाँ पर क्या समस्याएं आती हैं, ठीक है, क्या समस्याएं आती हैं, प्रादेशिक समस्याएं। तो सबसे मेजर समस्या यही है कि चंबल नदी जो है, चंबल नदी के कारण यहाँ पर जो है बहुत बड़े-बड़े गड्ढे बन गए हैं चंबल नदी के कारण, ठीक है, घाटियां बन गई हैं। तो वो जो है एक बहुत ही बड़ा यहाँ पर ड्रॉबैक है, बहुत बड़ा समस्या है, क्योंकि वहां पर जो है डाकू लोग, चंबल के डाकू हमने सुना ही है, वहां पर डाकू लोग छुपे रहते हैं चंबल की घाटियों में, और ये जो है लोगों के लिए अच्छा नहीं है, वहां से राहगीर जाते हैं तो उनके साथ दुर्घटनाएं घटती है। तो ये सबसे बड़ा यहाँ पर आ, एक समस्या है जिसको दूर नहीं किया जा पा रहा है सरकार के द्वारा। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं, आईएमपी पॉइंट। तो पहला आईएमपी पॉइंट की अगर हम बात करें तो वही है कि शिवपुरी में कत्थे की फैक्ट्री बनाई जाती है। तो कत्था ठीक है, फैक्ट्री कहां पर बनाई जाती है? शिवपुरी में। तो ये आपको याद रखना है, ये एक इंपॉर्टेंट यहां पर रोल अदा करेगा आपके एग्जाम में और पूछे भी गए हैं ये एग्जाम में, ठीक है। दूसरा जो पॉइंट है, दूसरा पॉइंट यह है कि, अ, इंपॉर्टेंट कि खनिज की दृष्टि से ये पिछड़ा है। यहाँ पर मिनरल्स, खनिज यहाँ पर आपको नहीं देखने को मिलेंगे। तो खनिज, अ, की दृष्टि से, की दृष्टि से ये पिछड़ा है। क्या है ये? पिछड़ा है। तो ये भी आपको याद रखना है, पूछे जा सकते हैं कि खनिज यहाँ पर प्रचुर मात्रा में पाया जाता है कि नहीं पाया जाता है। यहाँ पर एक चीज और, जनजाति के ऊपर एक क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है कि सहरिया, सहरिया जनजाति यहाँ पर पाई जाती है। कौन सी? सहरिया जनजाति, ठीक है। तो सहरिया जनजाति यहाँ पर पाई जाती है। चौथे पॉइंट की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो नीमच में जो है सीमेंट, शक्कर फैक्ट्री यहाँ पर और एल्कलॉइड फैक्ट्री भी आपको मिलेगी। कहाँ पर? नीमच में। तो नीमच भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। नीमच में आपको क्या देखने को मिल रहा है? आपको देखने को मिल रहा है अल्कलॉइड, ठीक है, अल्कलॉइड मिल रहा है। उसके बाद शुगर मिल मिल रहा है, ठीक है, शुगर मिल मिल रहा है। उसके बाद अगर हम बात करें सीमेंट, ठीक है, सीमेंट का भी यहाँ पर आपको उद्योग देखने को मिल जाएगा। अब ग्वालियर तो जैसा कि आपको पता है ग्वालियर फेमस है, यहाँ पर बिस्कुट के, चीनी के, कृत्रिम रेशे कपड़ा बनाने के, मोटरसाइकिल बनाने के कारखाने यहाँ पर ग्वालियर में है। तो ग्वालियर भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये चीजें आपको थोड़ी सी याद रखनी होगी, ठीक है। तो I hope कि ये चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी। तो इतनी सी चीजें आपको थोड़ा सा याद रखना है। एक चीज और इंपॉर्टेंट है यहाँ पर छठवा, कि यहाँ पर मतलब मध्य भारत का पठार जो है, मध्य भारत का पठार जो है, यहाँ पर वर्षा लगभग कितनी होती है, तो लगभग आप बोल सकते हो 75 सेंटीमीटर यहाँ पर बारिश, अ, एवरेज यहाँ पर आपको होगा, और इसी के आसपास इतना मैक्सिमम है, इससे हमेशा कम ही रहता है। और जैसा कि मैंने बताया भिंड जो है, भिंड में सबसे कम वर्षा होती है। इसको कैसे याद रखोगे, भिंड में सबसे कम वर्षा होती है? भिंडी की सब्जी जो है सूखी बनाई जाती है ना, और मेनली भिंडी की सब्जी सूखी बनती, पानी कम डलता है, तो इस तरीके से पानी कम डल रहा है यानी कि वहां पे वर्षा कम हो रही है। इस तरीके से आप इसको याद रख सकते हो। तो I hope कि ये आपको क्लियर हो गया होगा। आज हमने पढ़ लिया मध्य भारत का पठार, अगला जो टॉपिक होगा वो हम पढ़ेंगे यहाँ पर बुंदेलखंड का पठार। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, और जल्द ही हम एमपी को पूरा खत्म कर देंगे ऐसे ही करके, और बहुत ही अच्छे अच्छे लेक्चर्स आपको देखने को मिलेंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you. जय हिंद, जय भारत।